पूरे दिन आपको किन किन संघर्षू से गुजरना पड़ेगा साथ ही किन उपाईउं को करके आप परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तो चली शुरू करते हैं हमारा ये खास शो और जानते ही आपका आज का राशी फल क्या रहेगा में प्रेम वसने बना रहेगा उपाई धाग के पत्तु को धूकर वीरानी में दबाएं मिथुन राशी आज का दिन संपत्ति की प्राप्ति के लिए रहेगा आपका रक्ति संबंधी रिष्टों पर पूरा ध्यान देने की आविश्रक्ता हैं आप कहीं किसी के साथ घूमने पिरने जा सकते हैं उपाई हनुमान चालिसा अत्वा सुंदर कांट का पाठ करें करक राशी आज का दिन आपके लिए भाग दौर भरा रहने वाला है आपको कोई बड़ा लेंदेन करने से बच्छना होगा आपके मन में किसी बात को लेकर चिंता रहेगी उपाई श्रीरा रक्षा स्त्रोत का पाठ करें सिंग राशी आज का दिन किसी विशेश व्यक्ति से मिलने के लिए रहेगा आपके घर में किसी आतिती का आगमन हो सकता है आपकी तरक्की की रह में आई बाधा दूर होगी उपाई गनेश जी को पीले फूलों से उनकी पूजा करें कन्या र देने के बारे में सोच सकते हैं उपाई अपने विप्रीत लिंग साथी को इत्र भेट करें तुला राशी आज का दिन किसी वात विवात से दूर रहने के लिए रहीगा बिजनिस में आपका कोई बनता हुआ काम बिगड सकता है आपकी आर्थिक स्थिती पहले से बहतर रह किये उपाई बहन गुआ मौसी से आशरवाद प्राप्त करें व्रिशक राशी आज का दिन स्वास्ति के लिहास से कमजोर रहने वाला है जीवन साथी के साथ संबंधों को मदूर रखने की आवश्यक्ता है आप किसी वात विवात में पढ़ने से बचे उपाई पूजा करें धनू राशी आज का दिन अच्छा रहने वाला है परिवार में आपको कुछ जरूरी कामों को लेकर सतर्क रहना होगा आपके कुछ नए शत्रू उत्पन हो सकते हैं उपाई दुर्गा शप्तशति का पाड़ करें मकर राशी आज का दिन सोचे समझे कामों को पूरा करने के लिए रहेगा आपके मान सम्मान में व्रद्धी होगी बिजनिस में आपने यदि बिना सोचे समझे कोई कदम उठाया तो इससे आपका कोई नुकसान हो सकता है उपाई गेहु गुड आटा तामबे का दान करें कुम विराशी आज का दिन किसी वाद विवा उपाई एक मुखी रुद्राक्ष गले में धारन करें मीन राशी आज का दिन समस्याई लेकर आने वाला है परिवार में किसी सदस्य के व्याभार को लेकर आप परिशान रहेंगे आपकी कारेशेत्र में अपने सहयोगियों से किसी बात को लेकर खटपटोगी उपाई श् सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शोर लेकर आते ही ताकि वो अपनी दिनचर्या को जान सके खेर आज के राशी फेल में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सीरियूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाद